उड़ीसा के Balasore में शुक्रवार शाम तीन ट्रेनें दुर्घटनाग्रस्त हो गईं। घटना बहानगा बाजार रेलवे स्टेशन के पास हुई। स्टेशन से कुछ दूरी तय करने के बाद एक ट्रेन मेन लाइन छोड़कर लूप लाइन में चली गई और हादसा हो गया। देखिए, कोलकाता से करीब ढाई सौ किलोमीटर दक्षिण और भुवनेश्वर से एक सौ सत्तर किलोमीटर उत्तर में Balasore जिले के बहानगा बाजार स्टेशन के पास शुक्रवार शाम करीब सात बजे भीषण ट्रेन हादसा हो गया। इस हादसे का शिकार तीन ट्रेनें हुई, जिसमें Coromandel express, Bengaluru Howrah superfast express और मालगाड़ी शामिल है। इस भयावह हादसे में Coromandel Express मालगाड़ी से टकरा गई। ट्रेन का इंजन मालगाड़ी के डिब्बे के ऊपर चढ़ गया। टक्कर के बाद Coromandel Express के तेरह डिब्बे बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गए। इनमें सामान्य स्लीपर, एसी थ्री टीयर और एसी टू टीयर के डिब्बे शामिल थे। कुछ डिब्बे बगल के ट्रैक पर भी जा गिरे। उस वक्त दूसरी ओर से बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस को गुजरना था। बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस के ट्रैक पर Coromandel Express के डिब्बे गिरे हुए थे। इसकी वजह से बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस इन डब्बों से टकरा गई। टक्कर के चलते बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस के सामान्य श्रेणी के तीन डिब्बे पूरी तरह क्षतिग्रस्त होकर पटरी से उतर गए। हादसे के बाद लोगों की चीख पुकार शुरू हो गई। आपको बता दें, हादसे में अब तक दो सौ चौरानवे लोगों की जान जा चुकी है। वहीं घायलों की संख्या एक हजार एक सौ पिचहत्तर पार हो गई है। Coromandel Express एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही थी। Bengaluru Howrah superfast express एक सौ सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही थी। दोनों ट्रेनों में लगभग दो हज़ार यात्री शामिल थे। स्टेशन के आसपास ही लूप लाइन बनाई जाती है, जो आमतौर पर सात सौ पचास मीटर लंबी होती है, ताकि एक से ज्यादा इंजन के साथ चलने वाली मालगाड़ियों को वहां खड़ा किया जा सके। जहां हादसा हुआ उस रूट पर कवच प्रणाली एक्टिव नहीं थी, जो एक ही ट्रैक पर दो ट्रेनों के आने जाने की स्थिति में हादसे को रोकती है। शुरुआती जांच कहती है कि सिग्नल मिलने के बाद Coromandel Express स्टेशन से रवाना हुई। आगे जाकर वह अप मेन लाइन छोड़कर लूप लाइन में चली गई, जहां मालगाड़ी पहले से खड़ी थी। यहां पर पहली भिड़ंत हुई और Coromandel Express के डिब्बे डाउन मेन लाइन पर आ गए, जहां दूसरी train Bengaluru Howrah superfast express आई। इसी वजह से कई लोगों की जान गई। Balasore ट्रेन दुर्घटना के बाद लंबी दूरी की अड़तालीस ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। उनतालीस ट्रेनों के रूट में बदलाव किया गया है। इसके अलावा दस ट्रेनें ऐसी भी हैं जिन्हें आंशिक रूप से रद्द किया गया है। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को उड़ीसा के Balasore जिले के बहानगा में रेल दुर्घटना स्थल का निरीक्षण किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घटनास्थल पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लिया और फिर अस्पताल में घायलों से मुलाकात की।
पीएम मोदी ने अधिकारियों से लोगों के अच्छे इलाज की व्यवस्था करने का निर्देश दिया। इसी के साथ उन्होंने घायलों और उनके परिवारों को सभी आवश्यक सहायता प्रदान करने को कहा। रेलवे के जानकारों का कहना है कि इस हादसे के पीछे दो कारण नजर आ रहे हैं। पहला, मानवीय भूल और दूसरा, तकनीक में खराबी। इस हादसे के पीछे तकनीक में खराबी को अब तक बड़ी वजह माना जा रहा है। जब हादसा हुआ उस दौरान अगर सिग्नल सिस्टम दुरुस्त होते तो Coromandel Express को रोका जा सकता था। दरअसल ड्राइवर ट्रेन को कंट्रोल रूम के निर्देश पर चलाता है और कंट्रोल रूम से निर्देश पटरियों पर ट्रैफिक को देखकर दिया जाता है। ऐसे में हादसे की जानकारी भी कंट्रोल रूम के पास पहुंचने का अनुमान है। हालांकि यह जानकारी कंट्रोल रूम तक कितनी देर में पहुंचती है, यह हादसे को रोकने में बड़ा फैक्टर हो सकता था। इस बीच रेलवे के प्रवक्ता अमिताभ शर्मा ने कहा कि मार्ग पर एंटी ट्रेन टक्कर प्रणाली कवच उपलब्ध नहीं थी। जानकारी के मुताबिक रेलवे अपने पूरे नेटवर्क में कवच यानी कि एंटी ट्रेन टक्कर प्रणाली स्थापित करने की प्रक्रिया में है। दरअसल कवच उस वक्त अलर्ट करता है जब लोको पायलट किसी सिग्नल को पार कर जाता है, जो ट्रेन टक्करों की प्रमुख वजह है। यह सिस्टम लोको पायलट को अलर्ट कर सकता है, ब्रेक पर नियंत्रण कर सकता है। इसके साथ ही यह ट्रेन को निर्धारित दूरी के भीतर उसी लाइन पर दूसरी ट्रेन को नोटिस करने पर ट्रेन को स्वचालित रूप से रोक सकता है। वहीं दूसरी ओर सुरजेवाला ने न्यूज रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि रेल मंत्री ने सिग्नल सिस्टम में फेलियर को लेकर गंभीर चेतावनी को इग्नोर क्यों किया। उन्होंने यह भी कहा कि रेल मंत्री का ध्यान रेलवे की सुरक्षा के बजाय मार्केटिंग और पीएम मोदी को खुश करने में ज्यादा है। सुरजेवाला ने पूछा कि क्या मृतक केवल संख्या है या फिर भारत की सबसे खराब रेल हादसे के लिए कोई जिम्मेदार है। उन्होंने खुद ही कहा, मोदी सरकार और रेल मंत्री को इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार ठहराना चाहिए।